महिला का सबसे ज़्यादा अपमान तो खुद महिला करती है। कोई लड़की तरक्की कर रही हो, एक बार को कुछ पुरुष आ जाएंगे उसका समर्थन करने या उसकी तरक्की से खुश होने, पर कोई लड़की तरक्की कर रही हो, सबसे ज़्यादा समस्या दूसरी लड़कियों को हो जाती है। आप ही कह रही हो कि मुझे लड़का चाहिए, काहे भाई, तो आप खुद ही लड़का काहे नहीं बन जाती सबसे पहले? अगर लड़की इतनी बुरी चीज़ है तो आप क्यों लड़की हो? जा कर के तालिबान वगैरह से सांस्कृतिक प्रशिक्षण लेके आओ कि किस तरह से जो बची खुची हो उनको काले कपड़ों में पैक करना है। घर में कुत्ता भी हो, आप मारिए उसको दो चार बार ला तो आपके पास नहीं आएगा। अब महिलाएं सोने कैसे पहुंच जाती हैं पिट पिट कर भी। अरे तुम तो अच्छी तरह जानते हो ना, तुम खुद स्त्री हो कि ब्याह माने क्या होता है, काहे के लिए वो लड़की को लात मार के घर से बाहर निकाल रही हो?
प्रणाम आचार्य जी, मेरा प्रश्न ये है कि मेरे जानने में एक 45 वर्षीय दंपत्ति हैं। अभी हाल ही में उन्हें पांचवा बच्चा पुत्र पैदा हुआ, जबकि दोनों ही पढ़े लिखे हैं, सरकारी सेवा में हैं, और उन्होंने क्या किया कि अपनी बड़ी बेटी को घर पे बिठा दिया कि वो अपने भाई की देखभाल करेगी। तो ये पता नहीं कब तक चलता रहेगा। कारण यही है कि बेटा चाहिए वंश आगे बढ़ाने के लिए। तो आचार्य जी, मेरा प्रश्न ये है कि ये अंधा जो पुत्र मोह है, ये कब जाके रुकेगा हमारे देश में?
क्या बोलूं इसमें, ये तो प्रश्न ज्योतिष शास्त्र का है। कब रुकेगा क्या बताऊं, लेकिन कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं ना जो जो इतनी ज़्यादा ऑब्वियसली एब्सर्ड होती हैं कि उस पर कुछ बोला भी क्या जाए। पैंतालीस साल के हैं, पाँच छः बच्चे पैदा कर रहे हैं, लड़का चाहिए, हो सकता है एक आध लड़की मार भी दी हो, क्योंकि पांच लड़कियां कर ली हैं और जिस तरह की मानसिकता है तो उसमें ये दहेजवादी भी ज़रूर होंगे। जो पुत्रवादी होता है वो दहेजवादी तो होगा ना, क्योंकि पुत्र चाहिए ही किस लिए है कि घर दहेज लेके आएगा। तो पांच लड़कियां कर ली हैं, वो पांच लड़कियां हैं तो उनके लिए दहेज देना पड़ेगा, कौन इतना जोड़े, तो बीच में एक आध हो सकता है उड़ा भी दी वो लड़की।
इस पर क्या क्या मतलब इस पर बोला क्या जा सकता है? ये ये चीज़ इतनी इतनी ज़्यादा मूर्खता की है कि इसके आगे ज्ञान मौन पड़ जाता है। कहीं कोई छोटी मोटी गलती कर रहा हो तो उसको सुधारा जा सकता है, कोई इस स्तर की मूर्खता कर रहा हो तो तो क्या बोले? हम्म? क्या बोला आपने? पढ़े लिखे हैं दोनों?
यस।
हम्म, तो ये ये तो शिक्षा है ना कि आप कितने भी शिक्षित हो जाएं उसके बाद भी आपको ज़िंदगी जीनी एक धेले की नहीं आती। इसलिए तो शिक्षा व्यवस्था हमारी नाकारा है, वो अधिक से अधिक आपको तैयार कर देती है कि कुछ नौकरी वोकरी मिल जाएगी। हम्म? आता है ना कि फ़लानी नौकरी चाहिए तो ग्रेजुएशन का सर्टिफिकेट लगा दो। हमारी शिक्षा व्यवस्था इसी काम आती है बस कि नौकरी मिल जाएगी उससे। हमारी शिक्षा हमें कोई जानवर से इंसान थोड़ी बना रही है। ये काम जानवर करते हैं कि प्रजनन चल ही रहा है, जब तक उनका यौवन रहेगा, जब तक वो इस लायक रहेंगे कि संतान हो सके, वो संतान करते भी रहते हैं। ये इंसान होने की थोड़ी निशानी है। लेकिन जानवरों में भी ये नहीं होता कि उनको लड़का ही चाहिए। यहाँ तो दो काम हो रहे हैं, एक तो ये कि जब तक बच्चा पैदा कर सकते हो करो, और दूसरा उसमें भी लड़का चाहिए। ये तो जानवरों की भी कोई विशिष्ट प्रजाति हुई जिसको जानवर भी त्याज्य माने। हुँ? कोई ऐसा पशु जिसको सारे पशु बोले भाग यहाँ से जानवर कहीं का। इसमें मैं क्या बोलूँ, बड़े ही हुनरमंद लोग हैं, पैंतालीस के हैं, अभी यही कार्यक्रम चल रहा है। मतलब एक अवस्था आ जाती है जब आदमी ज़िंदगी इतनी देख लेता है कि मूर्ख से मूर्ख आदमी को थोड़ा सा वैराग्य पैदा हो जाता है कि वही काम सौ बार कर रहे हैं, अब तो उससे एक विरक्ति हो। वो अभी भी वंश वृद्धि में ही लगे हुए हैं। तो मैं बोल रहा हूँ ये समुचित जवाब नहीं है, कि उसका समुचित जवाब देने के लिए मुझे किसी और मानसिक अवस्था में जाना पड़ेगा। देखो अभी मैं इनके साथ था, हुँ? ये बैठे हुए हैं, ये आसमान के हैं, तो मैं इनके साथ था तो मैं भी वहीं आधा टंगा हुआ हूँ। अब उस स्तर का कोई मुद्दा आएगा तो मैं उस पर बात भी करूँ। अभी अचानक मुद्दा आ गया कि आप वहाँ आसमान पर बैठे हो, हुँ? जैसे कि कोई एस्ट्रोनॉट हो और अचानक उससे वो वहीं बैठा हुआ है ऊपर, मान लो स्पेस स्टेशन में बैठा हुआ है ऊपर, और उससे पूछा जाए कि नीचे फ़लानी जगह पर गंदगी बहुत है, कीचड़, उसमें सुअर लौट रहे हैं, इस मुद्दे पे आपका क्या कहना है? वो वहाँ कहाँ बैठा हुआ है? स्पेस स्टेशन में बैठा हुआ है, चाँद पे चढ़ के ऊपर। और उसके सामने मुद्दा क्या रख दिया गया? नीचे वहाँ फलानी जगह में फलाने देश में बीमारी फैल गई है, कीचड़ में सब लौट रहे हैं सब सुअर। तो उसको झटका लग जाएगा कि इस पर मैं बोलूँ क्या, इस मुद्दे पर क्या बोला जा सकता है, क्या क्या बोलूँ, मतलब कोई कोई क्या कर रहा है, क्यों कर रहा है, कैसे कर रहा है। और दो हैं, दो होने में ये भी हो सकता है दो में से कम से कम एक को तो सद्बुद्धि आ जाए, दोनों मिलके कर रहे हैं, उसमें से दो में से भी एक है जो मादा है, वो भी इसी में लगी हुई है कि मुझे नर पैदा करना है। अगर आप बॉडी आइडेंटिफाइड भी हो तो कम से कम अपनी ही बॉडी के प्रति थोड़ा सम्मान रख लो। आप खुद जिस लिंग की हो आप उस लिंग के प्रति भी अपमान से भरी हुई हो। आप ही कह रही हो कि मुझे लड़का चाहिए, काहे भाई, तो आप खुद ही लड़का काहे नहीं बन जाती सबसे पहले? जाकर के लिंग परिवर्तन करा लो, टेक्नोलॉजी आ गई है। अगर लड़की इतनी बुरी चीज़ है तो आप क्यों लड़की हो? वो माँ जो लड़का पैदा करने के लिए इतनी आतुर हो रही है, सबसे पहले तो जा कर के उसको चेंज करना चाहिए, उसका इसको इसको पुरुष बनाओ, क्योंकि इसे स्त्रियों से तो नफरत है। स्त्री को तो ये ऐसे समझती है जैसे कीचड़ हो। सबसे पहले इसका चेंज करो जाके, सेक्स चेंज हो गया अब इसका, हाँ अब ये अब ठीक है, अब ठीक है। और ऐसे जो पिताजी हैं जिनको लड़कियों से इतनी नफरत है कि उनको लड़का ही चाहिए, सबसे पहले तो उनके आसपास इर्द गिर्द जितनी भी महिलाएँ हों सबको उनसे दूर किया जाए, क्योंकि ये महानुभाव तो महिलाओं के प्रति नफरत से भरे हुए हैं, तो इनकी बहन माँ सब इनसे दूर करी जाएं। इनके दफ्तर में भी कोई महिलाएं हों वो भी इनसे दूर करी जाएं। कोई पूछे इनसे ज़रा बताना अपने अभिभावकों का नाम, तो इन्हें दो पुरुषों का नाम बताना चाहिए कि मेरी ये क्या है, बाप का नाम, बाप का नाम बताया, और माँ का नाम पूछा तो उसमें छोटे बाप का नाम बताओ। तो एक मेरे बड़े बाप थे, एक छोटे बाप थे, माँ तो मेरी थी ही नहीं, क्योंकि स्त्री होना तो बड़ी गड़बड़ बात होती है, मैं किसी स्त्री से थोड़ी पैदा हुआ हूँ, मैं तो पुरुष से ही पैदा हुआ हूँ।
दूध भी पुरुष का ही पीता था। स्त्री तो गंदी चीज़ होती है, पैदा ही मत करो, पैदा हो जाए तो मार दो। पुरुष बढ़िया होते हैं। इन्हें ऐसी कोई पिक्चर मत देखने देना जिसमें हीरोइन हो। इनके लिए खास पिक्चरें बननी चाहिए जिसमें सब मर्द ही मर्द उछल रहे हैं। क्या घातक पिक्चर होगी। बारबा, हम्म, बारबी में तो फिर भी थोड़ी सी लैंगिक समानता थी, उसमें वो भी था एक केन, कुछ पुरुष भी थे उसमें। ऐसों के लिए जो पिक्चर बननी चाहिए बारबा, उसमें महिलाओं का किरदार भी पुरुष ही निभाएं, जैसे पुरानी रामलीला होती थी तो उसमें सूपनखा भी जो गांव का ऐसा ही होता था लफंगा, उसको बना देते थे, कहते थे इसी की नाक कटनी चाहिए तो है ही कटी नाक वाला, तो उसको धर के सूपनखा बना दिया। सारी चुड़ैलें जितने बूढ़े बूढ़े थे उनको सब चुड़ैल बनो तुम, जो काम साल भर करते हो वो मंच पे भी करो। जिंदगी से महिलाओं को बिल्कुल निष्कासित करो, खत्म करो। एक महिला कहीं होनी नहीं चाहिए दुनिया में। महिलाओं ने कोई साहित्य लिखा हो बिल्कुल नहीं, हट, नहीं, नहीं चाहिए। कहीं होटल में घुस जाओ, वहाँ पे देखो कि किसी टेबल पे कोई महिला बैठी है तो लात मार दो टेबल को, छी, यहाँ तुमने म्लेच्छ बैठा रखा है, ऐसों का तो हम वध कर देते हैं पैदा होने से पहले ही। महिला चाहिए ही नहीं। अस्पताल में जाओ, वहाँ पे पाओ कि कोई लेडी डॉक्टर है तो अस्पताल में बम लगा दो, बोलो ये अधर्म का अड्डा है, यहाँ महिला पाई गई अभी अभी। और जाकर के तालिबान वगैरह से सांस्कृतिक प्रशिक्षण लेके आओ कि किस तरह से जो बची खुची हों उनको काले कपड़ों में पैक करना है, दिखाई नहीं देनी चाहिए। काले कपड़ों में पैक करके कहीं घर के किसी कोने में उनको बांध के डाल दो। हम्म? तो स्वतंत्रता आंदोलन से हटाओ तुम, क्या लक्ष्मीबाई, कोई मतलब ही नहीं है। क्या बात कर रहे हो सरोजनी नायडू, ये कौन है हमें नहीं पता। विज्ञान से हटाओ, ये मारी क्यूरी कौन है हम नहीं जानते। साहित्य से हटाओ, महादेवी वर्मा कहाँ से आ गई। राजनीति से इंदिरा गांधी को हटाओ, मार्गरेट थैचर को हटाओ, हम नहीं जानते ये सब कौन है, ये क्या है। खेलों से हटा दो पीटी उषा को, पीवी सिंधु को, हम नहीं जानते ये कौन है।
और जो लड़के पैदा होंगे इन सबको समलैंगिक बनाओ, क्योंकि स्त्री जब इतनी गंदी चीज़ है तो काय को छूना है। एक एक को विशेष प्रशिक्षण शिविर बनने चाहिए होमोसेक्सुअलिटी के। सबको सिखाओ कैसे, जो नहीं भी बनना चाहता उसको भी दीक्षित करो, बोलो हटाओ अध्यात्म वगैरह सब, तुम्हें गृहस्थी का प्रशिक्षण देंगे। सारे चाहिए क्या होमोसेक्सुअल? जब स्त्री इतनी गंदी चीज़ है तो तुम स्त्री से क्या संबंध बनाओगे? वो भी गंदा वाला संबंध, यौन संबंध नहीं, एकदम नहीं, छी। वही न्यूज़ चैनल देखना जिसमें एक भी महिला एंकर ना हो, वो दिखी नहीं कि खट से चेंज करो चैनल। तो अब तो उल्टा होता है। ये जितने होते हैं चालीस पचास साठ साल वाले, ये दिन रात न्यूज़ देखते हैं और इनकी पत्नियां अच्छे से जानती हैं कि न्यूज़ बड़ा जवान है। हम्म, ये ताज़ा खबर नहीं, गरम खबर देख रहे हैं। नहीं, कुछ नहीं, सब दाढ़ी मूछ वाले होने चाहिए स्क्रीन पे, वही देखना। मैं कह रहा हूं स्त्रीलिंग भाषा से हटाओ, काहे के लिए रखना है? सिर्फ एक लिंग रखो, पुल्लिंग, हर चीज। हवा बह रहा है और आग जल रहा है। विवाह भी पुरुष से ही करना तो यही तो बोलोगे मेरा पत्नी आ गया, क्या करके आया? नहीं दाढ़ी बनवाने गया था, इसका दाढ़ी बढ़ गया था, मेरा पत्नी, सब कुछ। देवी महात्म्य को कर दो देव महात्म्य, नौ दुर्गा को नौ देव कर दो।
जहाँ कहीं भी स्त्रियों की झलक आती हो, आहट आती हो, उन सब जगहों को वर्जित कर दो, चाहे समाज हो चाहे अध्यात्म हो। क्यों भाई? शिव से शक्ति, राम से सीता, क्यों रहने देना इनको? चारों भाई खड़े कर दो, राम लखन भरत शत्रुघ्न, क्या समस्या है? सीता क्या करेंगी? और पांचों पांडव कूद मचाएँ, द्रौपदी बेचारी क्या करना उसको? बढ़िया है, पाँच मर्द, उनमें भी एक भीम सरीखा, वो आपस में ही जो करना हो करें। हम्म? ऐसों का यही है उपचार, इनको क्या अध्यात्म बताया जाए? ऐसों को तो ये भी ना हो कि मतलब सब कुछ चाँद से चांदनी आया। फिल्मी गाने भी सुने तो उसमें जो डुएट होते हैं तो उसमें एक तरफ पुरुष हो और दूसरी तरफ भी पुरुष हो, और दोनों एक दूसरे के लिए प्रेम का इजहार कर रहे हैं। लता मंगेशकर का कर दो वॉइस मॉड्यूलेशन और उन्हें मोहम्मद रफ़ी बना दो, इधर किशोर कुमार इधर मोहम्मद रफ़ी, और दोनों एक दूसरे के लिए गा रहे तू मेरा जानू है तू मेरा दिलबर है। क्या करना लता मंगेशकर का?
और नहीं कुछ जवाब है, इसका कोई आध्यात्मिक जवाब नहीं हो सकता, इसका यही है। और इस यही व्यवहारिक भी है। ये लोग हैं ना जिनको इतनी समस्या है स्त्रियों से, स्त्रियों के लिए उपाय भी यही है कि हट ही जाओ इनके पास से। काहे को घुसना है इनकी ज़िंदगी में? तुम्हें इतनी समस्याएँ, हम हट ही जाते हैं ना। जब तुम्हें बेटी नहीं चाहिए तो तुम्हें पत्नी भी क्यों चाहिए? दोनों एक हैं। ये तो क्लास स्ट्रगल है। ये कौन सी क्लास है? क्या करना चाहते हो? हट ही जाया करो ना। जहाँ कहीं भी इस तरह की मानसिकता देखो वहाँ पे काहे को घुसना है अपनी बेइज्जती कराने को? हटो, तुम अपना देखो। तुम पैदा हुए हो प्रकृति में, हम भी पैदा हुए हैं प्रकृति में, दोनों का बराबर का हक है। तुम अपना देखो भाई, हम अपना देखेंगे। हम्म, इनका तो बड़ा बढ़िया रहेगा, एक भाई दूसरे भाई को राखी बांध रहा है। राखी नहीं, राखा। स्त्री ही नहीं, स्त्री लिंग भी बंद किया जाए। समस्या ये आती है ना कि ये जो सड़ी हुई सोच है, इसमें महिलाओं की भी बराबर की सहभागिता है। आप पीछे ही हट जाओ, ऐसों का बहिष्कार बॉयकॉट कर दो तो ख़त्म हो जाए। को न तुम्हें चाहिए स्त्री, न तुम्हें मिलेगी स्त्री। और तुम्हारा पूरा हक है ये बोलने पे कि तुम्हें नहीं चाहिए, क्योंकि सब अपनी मर्जी के मालिक हैं। तुम ये बिल्कुल कह सकते हो कि तुम्हें स्त्री नहीं चाहिए, पर फिर स्त्री को भी बराबर का हक है ये कहने का कि मुझे पुरुष नहीं चाहिए तो नहीं चाहिए, हमें नहीं चाहिए। न तुम्हें स्त्री चाहिए ना हमें पुरुष चाहिए। जाओ अपनी बारबा दुनिया में रहो। और बारबी की दुनिया गुलाबी थी, बारबों की दुनिया किस रंग की होगी? काली नीली कुछ होगी, जो भी इनका रंग हो। घूसा पड़ने पे जैसे आंख हो जाती है ना नीली काली, वैसे ही इनका रंग होना चाहिए। जाओ रहो अपना इकट्ठे। लेकिन करा नहीं ना महिलाओं ने, ये अपमान होता रहा, वो झेलती रही। मैं नहीं समझ पा रहा हूँ कोई महिला खुद ही कैसे भ्रूण हत्या में सहभागिनी हो सकती है। पुरुष बोल रहा है कि फीटिसाइड कर दो, एबॉर्शन कर दो, वो एक बात है, और वो जो महिला है वो खुद ही कह रही है कि हाँ गर्भ में बच्ची है, लड़की है, मैं इसलिए मार दूंगी। ये कैसे हो जाता है? आप काहे को इस चीज़ में साथ दे रहे हो? आपका क्या है इसमें? आप तो हटो।
चलाने दो इनको अपनी दुनिया मर्दों को, चलाओ। हम नहीं रहेंगे उसके बाद जैसे तुम्हें लड़का पैदा करना होगा कर लेना, हमें छूने मत आना। लड़का चाहिए ना, तो लड़की के माध्यम से क्यों चाहिए? मुझे छूने क्यों आ रहे हो? जाओ अपनी देह से लड़का पैदा कर लो। तुम्हारे जैसे बहुत हैं जिन लड़का चाहिए, सब आपस में मिलो और लड़का पैदा करो, महिलाओं को मत छूने आना। इतना तो पशु भी जानता है कि जहां लात पड़ रही हो वहां से दूर भाग जाते हैं। पता नहीं महिलाओं में कितनी सहिष्णुता है, खासकर भारतीय महिलाओं में। लात ही लात खाए जा रही हैं। पांच करोड़ महिलाएं भारत की आबादी से गायब हैं और वो संख्या बढ़ती ही जा रही है। ये सबसे बड़ा मुद्दा होना चाहिए देश में, बहस में, मीडिया में। इसकी कोई चर्चा नहीं करता ये पांच करोड़ महिलाएं कहाँ गईं। तिहत्तर चौहत्तर करोड़ पुरुष हैं भारत की आबादी में और महिलाएं सत्तर करोड़ भी नहीं हैं। चार से पांच करोड़ महिलाएं डेफिसिट हैं, गायब हैं, इनकी हत्या करी गई है, कोई बात नहीं करना चाहता। इससे बड़ा जेनोसाइड कोई होगा? इससे बड़ा नरसंहार कोई होगा? पर नारी संहार है ना, इसीलिए इसको नरसंहार भी नहीं माना जाता। घर में कुत्ता भी हो, आप मारिए उसको दो चार बार ला तो आपके पास नहीं आएगा। अब महिलाएं सोने कैसे पहुंच जाती हैं पिट पिट कर भी। और उत्तर भारत में तो विशेषकर यही चलता है, खासकर पश्चिमी उत्तर प्रदेश में, हरियाणा में, राजस्थान के कुछ इलाकों में। वह कहते हैं कि मर्द अगर पीट नहीं रहा है तो इसका माने प्यार नहीं करता है। तो यहाँ रोज़ की बात है कि पुरुष पहले पीटता है और फिर देह को नोचता है, संभोग करता है। मैं कह रहा हूं पशु भी नहीं बर्दाश्त करते ये। कौन सी मजबूरी है? कितने बड़े खर्चे हैं जो पति के बिना नहीं चलेंगे? कौन सी सुरक्षा है जो पति दे देता है? मरे जा रहे हैं, ब्याह हो जाए, और ब्याह हो गया है तो कितना भी सड़ा हुआ ब्याह है उसी में अटके हुए हैं। माएँ पगलाई जा रही हैं, अरे लड़की पच्चीस की हो गई है अभी तक उसका ब्याह नहीं हुआ है। अरे तुम तो अच्छी तरह जानते हो ना, तुम खुद स्त्री हो कि ब्याह माने क्या होता है। काहे के लिए वो लड़की को लात मार के घर से बाहर निकाल रही हो? उसको पढ़ा दो, लिखा दो, सशक्त करो, नौकरी कराओ उसकी, उसके पाँव पे खड़ी हो अपने। उसके बजाय तुम लगी हुई हो कि किसी भी तरह इसको कहीं से इसका पल्लू बांध दो, बाहर जाए, निकले, विदाई कराओ, अपने घर जाए।
महिला का सबसे ज़्यादा अपमान तो खुद महिला करती है। कमज़ोर बन के रह गई है। नाम है शक्ति और जीवन है पूरा अशक्त। और वही कमज़ोरी उसके व्यक्तित्व के एक एक पहलू में दिखाई देती है। पुरुष पर आश्रित रहेगी। फिर जो कमज़ोर होता है ना, वो कई तरीकों से कुटिल भी हो जाता है। उसकी मजबूरी हो जाती है दांव चलाना, क्योंकि आप कमज़ोर हो तो आप डरे रहते हो हर समय। आप डरे रहते हो तो आप कुछ भी करके अपनी सुरक्षा का प्रबंध करना चाहते हो। तो फिर वो तमाम तरीके से इधर उधर खेलने लग जाती है। दांव, पेंच। पुरुष को और बहाना मिल जाता है बोलने का कि ये देखो तेरिया चरित्र, कैसी कैसी चालें चलती है। और जो सारी चालें हैं वो आ कहाँ से रही हैं? मानसिक कमज़ोरी से। कुल मिला करके एक ये धारणा बना ली है कि पुरुष के बिना तो हम जी ही नहीं सकते। पहले पिता होना चाहिए, फिर पति होना चाहिए, फिर पुत्र होना चाहिए। वही जो हमारे मनु महाराज बोल गए थे कि कभी भी स्त्री स्वतंत्र ना रहे, कोई ना कोई, वो बात स्त्रियों ने सबसे ज़्यादा आत्मसात कर ली कि कभी भी स्वतंत्र तो रहनी नहीं है और कोई अगर नहीं है जिसके सहारे जिया जाए तो हमारी हालत ख़राब हो जाएगी, हम कहीं के नहीं रहेंगे। थोड़ा प्रयोग करके देखो कि ये बात सच भी है क्या। किसी के सहारे रहना माने अपमान की ज़िंदगी, और बहुत बार तो ज़िंदगी ही नहीं, मौत, गर्भ में मौत, तमाम अन्य तरीके से मौत। नारी स्वयं के प्रति एक घृणा से भरी हुई है। नारी नारी मात्र के प्रति घृणा से भरी हुई है। इसीलिए तो नारी तैयार हो जाती है नारी का ही शोषण करने को। इसका एक प्रमाण और देख लेना, महिला और महिला की दोस्ती आमतौर पे बहुत पक्की नहीं मिलेगी, क्योंकि नारी नारी को पसंद ही नहीं करती। नारी को नारी से ही एक तरह की घृणा सिखा दी गई है। आप पाओगे चार पांच लड़के हैं, वो मस्त होके अपना आपस में मौज मना रहे हैं। चार पांच लड़कियां ऐसी आपस में मस्त होके मौज मनाती नहीं दिखेंगी। लड़कियों में आपस में ईर्ष्या बल्कि ज़्यादा आ जाती है, लड़कों में भी होती है, लड़कों में आपस में कम ईर्ष्या होती है। लड़कियां एक दूसरे के साथ हो जाएं तुरंत एक दूसरे से ईर्ष्या शुरू कर देती हैं। उनको सिखा दिया गया है स्वयं से ही घृणा करना।
तो कहीं भी कोई लड़की दिखती है वो उसके साथ कभी भी रिश्ता, लड़की सबसे ज़्यादा सहज होती है उसे लड़का मिल जाए तो। लड़के आपस में भी सहज हो लेते हैं, पर लड़की नहीं सहज हो पाती। कोई लड़की तरक्की कर रही हो, एक बार को कुछ पुरुष आ जाएँगे उसका समर्थन करने या उसकी तरक्की से खुश होने, पर कोई लड़की तरक्की कर रही हो सबसे ज़्यादा समस्या दूसरी लड़कियों को हो जाती है। ये जो पूरी कंडीशनिंग है, ये जो मानसिक संस्कार हैं, ये ठीक करने पड़ेंगे, नहीं तो आधी मानव आबादी एकदम बीमार रही आएगी, और वो आधी बीमार है तो जो बाकी आधी है वो भी बीमार रहेगी, दोनों पक्ष पूरा, फिर मानवता ही पूरी बीमार रहेगी।
धन्यवाद।
जो घट प्रेम न संचरे, सो घट जान मसान। जो घट प्रेम न संचरे, सो घट जान मसान। जैसे खाल लुहार की, सांस लेत बिन प्राण कबीरा, सांस लेत बिन प्राण। ते दिन गए अकारथ ही, संगत भई न संग। ते दिन गए अकारथ ही, संगत भई न संग। प्रेम बिना पशु जीवना, भक्ति बिना भगवंत कबीरा, भक्ति बिना भगवंत। तीरथ गए से एक फल, संत मिले फल चार। तीरथ गए से एक फल, संत मिले फल चार। सतगुरु मिले अनेक फल, कहे कबीर विचार कबीरा, कहे कबीर विचार। सतगुरु मिले तो सब मिले, ना तो मिला न कोई।
सतगुरु मिले तो सब मिले, ना तो मिला न कोई। मात पिता सुत बांधवा, ये तो घर घर होए कबीरा, ये तो घर घर हो।
जी, आप सभी को नमस्कार।
डेढ़ साल से या दो साल से सर से जुड़ी हुई हूँ।
हम्म।
यूट्यूब के माध्यम से मैं उनसे जुड़ी थी।
मैं एक टीचर हूँ और मैं बहुत आभारी हूँ आचार्य प्रशांत की। मैं गीता सत्र से भी जुड़ी हूँ, संत सरिता से भी।
आ, मैं पहले एक मिडिल क्लास की हाउस हाउस वाइफ थी। उसके बाद से सर से जुड़ने के बाद मैंने अपना काम स्टार्ट किया है। मेरा काम भी अच्छा चल रहा है उनके सर के आश, आशीर्वाद से।
तो जब से आचार्य जी के साथ जुड़ी हूँ बहुत स्पष्टता आई है विचारों में।
और खुद को स्ट्रांग महसूस करती हूँ। पहले मैं कोई मुझे किसी भी चीज़ की स्पष्टता नहीं थी।
और आज मैंने जब से सुनना शुरू किया है, क्योंकि मैं अपने वर्क प्लेस पर थी तो घर पहुंचकर ही सुनना शुरू किया है, तो तब से आज का सत्र बहुत ही लंबा रहा। मैं हैरान हूँ आचार्य जी की ऊर्जा को देखकर, उनको शत शत नमन।
इवन इतना भी कि मेरे बच्चे मांस वगैरह खाते थे तो मुझे लगता था ठीक है सारी दुनिया खाती है तो तुम क्यों नहीं खा सकते, खाओ अच्छा है। लेकिन अब वो उनसे इतनी स्पष्टता मिली है कि मुझे पता है कि क्या करना है और क्या नहीं करना। तो आचार्य जी का इसके लिए बहुत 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 धन्यवाद। और जीवन को काफी ऊंचाइयां मिली हैं उनसे। मैं अपना काम भी अच्छे से कर पाती हूँ एक विश्वास के साथ।
आज जो कुछ भी मैंने सीखा कि कायर और कमजोर अहिंसक नहीं हो सकते, हिंसा कायरता की मजबूरी होती है। दूसरा, प्रेम आजादी देता है, प्रेम पंख देता है, प्रेम कभी बांधता नहीं है।
जो मैं बोरा तो राम तोरा, लोक मरम ना जाने मोरा। माला तिलक पहरी मन माना, लोगानी राम खिलौना जाना।